ये रूह भी मेरी तूने दिया है जो।
Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूँ vn app में सिंगल इमेज से video kaise bana sakte ho। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना। अगर आपको भी सिर्फ एक फ़ोटो से trending video editing करना है तो चलिए अब हम अपने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, वीडियो को हम बनाने वाले हैं vn app में। तो सबसे पहले आप अपने vn app को ओपन कर लेना। अगर आपके पास vn app नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो। ये बिल्कुल फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप है और इसमें वाटर मार्क भी नहीं आता है। तो जब आप इसे ओपन करोगे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। देन आपको प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है, फिर न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और अपने lyrics वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। लाइक इस टाइप का lyrics वीडियो को आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। और हाँ, इस टाइप के काफ़ी सारे lyrics वीडियो का लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से lyrics वीडियो को गेन कर सकते हो। और आपको यूट्यूब पे भी काफ़ी सारे lyrics वीडियो मिल जाते हैं, तो आप यूट्यूब से भी गेन कर सकते हो, ठीक है। अब जो lyrics वीडियो आप यूज़ करना चाहोगे उस वाले lyrics वीडियो को सेलेक्ट करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना। आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, आप देख सकते हो। अब आप यहाँ पे पूरा वीडियो के लास्ट में आ जाओ और ये जो इनपुट टाइटल करके रहता है ना, इसे आप डिलीट कर देना, ठीक है, क्योंकि ये हमारे कोई काम का नहीं होता है, ठीक है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे इसका रेशियो को जस्ट नाइन इस टू सिक्सटीन में कन्वर्ट करना होगा। तो आप यहाँ पे ओरिजिनल के ऊपर क्लिक कर लो, फिर नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर सकते हो। आपका जो वीडियो का रेशियो होगा वो नाइन इस टू सिक्सटीन में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर अपने वीडियो के ऊपर आप क्लिक करना, फिर इसका साइज को आप यहाँ से छोटा कर देना, तो आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे अच्छे तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे जस्ट तीन चार स्टेप करना है एंड आपका जो वीडियो होगा वो बन के रेडी हो जाएगा। तो फर्स्ट स्टेप में आपको ये डिसाइड कर लेना है कि कितना दूर तक आप lyrics वीडियो को रखना चाहते हो। लाइक मैं यहाँ पे इसे सिक्सटीन सेकेंड तक रखना चाहता हूँ, तो यहाँ पे आके जस्ट स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। इसी तरीके से आप भी जस्ट यहाँ डिसाइड कर लेना कि कितना दूर तक आप स्टार्टिंग में lyrics वीडियो को रखना चाहते हो, ठीक है। जहाँ आप रखना चाहोगे वहाँ पे जाके स्प्लिट कर देना। देन इस वाले वीडियो के ऊपर आप क्लिक करके जस्ट पूरा लास्ट में आ जाना और ये जो फॉरवर्ड का ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका जो वीडियो होगा lyrics वीडियो वो यहाँ पे लेयर में आ जाएगा और आपको यहाँ पे एक ब्लैक इमेज मिल जाएगा नीचे में, ठीक है। तो इस ब्लैक इमेज के ऊपर आप क्लिक करके जस्ट रिप्लेस के ऊपर आप क्लिक कर देना और फोटोज़ वाले सेक्शन के ऊपर जाके अपनी फ़ोटो को आप सेलेक्ट कर लेना, जो फोटो के साथ आप वीडियो बनाना चाहते हो। लाइक मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो आपका जो फोटो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे जस्ट lyrics वीडियो का ये जो बैकग्राउंड है ब्लैक ब्लैक, उसे हटाना होगा। तो आप यहाँ पे जस्ट थोड़ा सा स्क्रॉल करना, एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करके ये जो स्क्रीन है इसे आप सेलेक्ट कर लेना। तो इसका जो ब्लैक पार्ट होगा वो हट जाएगा। देन आप इसे नीचे में एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है, एडजस्ट कर लेना। अब ये जो टेक्स्ट है ना, इसे और हाईलाइट करने के लिए आप यहाँ पे एक png यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो बिल्कुल स्टार्टिंग में आके जस्ट जहाँ से आपका फ़ोटो स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे आप आ जाना, फिर PIP के ऊपर मीन्स ये वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक करना, वीडियो एंड फोटो के ऊपर जाके जस्ट फोटोज वाले सेक्शन में जाके उस शैडो PNG को सेलेक्ट कर लेना। उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से उसे गेन कर सकते हो। सो सिंपली से हम यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इस PNG को सेलेक्ट कर लेंगे और मैं फिर से बोल रहा हूँ इसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। इसे सेलेक्ट करके जस्ट नीचे में आप एडजस्ट कर देना, उसके बाद इसका ड्यूरेशन पूरे वीडियो के लास्ट तक कर देना, ठीक है। अब इसे ना आप यहाँ पे बिल्कुल आराम से पकड़ के नीचे कर दोगे तो ये नीचे लेयर में आ जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। और आपका lyrics वीडियो ऊपर चला जाएगा तो देखने में ज़्यादा बढ़िया लगेगा, ओके। अब आप यहाँ पे अपने lyrics वीडियो से जस्ट म्यूज़िक को एक्सट्रैक्ट कर लेना, क्योंकि हम बीट मार्किंग करेंगे और उसी बीट के अकॉर्डिंग अपने फ़ोटो में हम एनिमेशन ऐड कर सकते हैं। तो अपने वीडियो के ऊपर आपको क्लिक करना, lyrics वाले वीडियो के ऊपर, फिर यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना, आपका जो ऑडियो होगा वो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें आपको बीट मार्किंग करना है, तो जस्ट ये जो बीट वाला ऑप्शन आपके सामने आ रहा है इसके ऊपर आप क्लिक करो और यहाँ पे बीट मार्किंग कर सकते हो। बीट मार्किंग करना बहुत ही आसान होता है, आप इसे प्ले करोगे तो आपको बीट्स सुनाई देंगे, जहाँ पे बीट सुनाई दे रहा है वहाँ पे जस्ट आप इसके ऊपर क्लिक कर देना, तो बीट मार्किंग हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से जहाँ जहाँ आपको बीट्स सुनाई दे रहे हैं वहाँ वहाँ पे आप बीट मार्किंग कर लो। मैं भी फटाफट कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, जहाँ पे भी बीट्स होंगे ना वहाँ पे इस टाइप का कुछ ना कुछ आपका ग्राफ में अप जा रहा होगा। जैसे कि यहाँ पे बीट है तो आप देख सकते हो इधर नॉर्मल ग्राफ है, बट यहाँ पे थोड़ा सा ये अप जा रहा है, मतलब ऊपर हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से रहेगा जहाँ पे भी बीट होते हैं। सो यहाँ पे मैंने पूरा कम्प्लीटली बीट मार्किंग कर लिया है। उसके बाद आप इसे डन कर देना, तो आपका जो बीट मार्किंग हो वो कंप्लीट हो जाएगा। देन आपको अपने जो फोटो है ना, इन्हें अपने बीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना है। लाइक यहाँ पे हमारा बीट है तो यहाँ आ जाएंगे एंड स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये बीट के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो गया। नेक्स्ट फोटो में भी सेम काम करेंगे, बीट के पास आके स्प्लिट करेंगे, बट ये जो स्प्लिट का ऑप्शन है वो हमें नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा हम आगे चले जाएंगे, जहाँ स्प्लिट का ऑप्शन हमें मिल जाएगा वहाँ पे क्लिक करके इसे स्प्लिट कर लेंगे।
फिर बीट के पास आके जस्ट आप इसे बीट के पास एडजस्ट कर देना, ठीक है। तो इस तरीके से करके सारा फोटोज़ को आपको एडजस्ट करना है, बीट के पास जाके कट कर देना है। अगर बीट के पास आपको स्प्लिट का ऑप्शन नहीं मिलता है तो थोड़ा सा आगे जाओ, स्प्लिट कर लो, उसके बाद बीट के पास लाके इसे एडजस्ट कर देना, ठीक है। तो मैं फटाफट यहाँ पे कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ। सो, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने सारा बीट के अकॉर्डिंग सभी फ़ोटोज़ को एडजस्ट कर लिया है। इसी तरीके से आप भी एडजस्ट कर देना। देन इन फ़ोटोज़ में एनिमेशन ऐड करने के लिए आप सबसे पहले ट्रांजिशन के ऊपर क्लिक करना, ये जो प्लस का बटन है इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे आपको ट्रांजिशन यहाँ देखने को मिलेंगे। जूम मिल जाएगा, लाइट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो किसी को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। लाइट काफ़ी अच्छा लग रहा है तो मैं लाइट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ड्यूरेशन को आप यहाँ पे 0.4 सेकेंड कर देना, ठीक है, मतलब थोड़ा कम कर देना है। उसके बाद इसे अप्लाई टू ऑल के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई टू ऑल के ऊपर क्लिक कर दोगे सभी में ये एनिमेशन जस्ट ऐड हो जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद इसे और अच्छा बनाने के लिए आप जस्ट यहाँ एफ एक्स के ऊपर जाना और एफ एक्स के ऊपर जाने के बाद बिल्कुल स्टार्टिंग में आ जाना है, ठीक है। देन यहाँ आप स्क्रॉल करोगे तो काफ़ी सारे आपको अच्छे अच्छे वाले एनिमेशन मिलेंगे, लाइक यहाँ जूम इन देख सकते हो, जीटेल देख सकते हो, ठीक है, बहुत सारे हैं। जूम आउट है, यहाँ पे जीटर अप है, ठीक है, मतलब काफ़ी सारे हैं। जो आपको अच्छा लगे उसे आप यूज़ कर सकते हो। मैं जूम इन को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इसका ड्यूरेशन पूरा मैक्सिमम इंक्रीज़ करके अप्लाई टू ऑल के ऊपर फिर से क्लिक कर देना, तो आपका जो फोटो होगा सभी में ये एनिमेशन ऐड हो जाएगा, आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से करके इस टाइप का एक फ़ोटो से हम वीडियो को बना सकते हैं। अगर आपको दो चार फ़ोटो या फिर अलग-अलग फ़ोटो के साथ वीडियो आप बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो। जस्ट रिप्लेस के ऊपर क्लिक कर देना, मीन्स सबसे पहले फ़ोटो के ऊपर क्लिक करोगे तो रिप्लेस का ऑप्शन आ जाएगा। फिर रिप्लेस के ऊपर क्लिक करके फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके दूसरा फ़ोटो आप यूज़ करना चाहते हो तो आप उसे सेलेक्ट कर लोगे, तो यहाँ पे वो फ़ोटो ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अलग-अलग फ़ोटो से भी बना सकते हो, बट हम एक फ़ोटो से ही बना लेते हैं, अच्छा लगता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे इस तरीके से बना लिया। ओके, अब इसे हमें डिवाइस में सेव करना होगा, तो इसे सेव करने के लिए जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे रेजुलेशन वगैरह को आप सेलेक्ट कर सकते हो, लाइक रेजुलेशन को 1080 आप यहाँ से चूज़ कर लेना, काफ़ी सही रहता है। फ्रेम रेट को 60 कर लेना और बीट रेट को 30 के आसपास। उसके बाद एक्सपोर्ट कर देना, तो अच्छे क्वालिटी में आपका जो वीडियो होगा वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। आई होप आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है कैसे इस टाइप का वीडियो बनाया जाता है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।